Hello guys, welcome back to my channel Maa Beti easy recipes. और गाइस आज मैं आपको ये लेकर आई हूँ नवरात्रि स्पेशल, नवरात्रि व्रत स्पेशल रेसिपी। ये एकदम namkeenrecipe है, ओके। आप इसे बिना झंझट के बना सकते हो। आइए फटाफट से बनाने को शुरू करते हैं। तो उसके लिए मैंने कच्चे केले को ले लिया है। अब मैं इसके फटाफट से छिलके को उतार लेती हूँ। मुझे ऐसे चाकू की मदद से ऐसे छिलके उतार लेने इसके। अब मैं छिलके को साइड में रख लेती हूँ। अब गाइज आपको केले को कैसे कट करना है, यहाँ आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देना होगा। एकदम बारीक आपको केला कट करना है, कैसे करना है ये फटाफट से देखते हैं। और गाइज ये हमारे मीडियम साइज़ के केले हैं। हम पहले क्या करेंगे, केले को बीच से कट कर लेंगे, उसके बाद ऐसे कट लगाना शुरू करेंगे। अब मैं हाफ वाला जो पार्ट है उसमें मैं फोर पीसेस कर रही हूँ। वो आपके केले पे डिपेंड है, आपका मोटा है कि पतला है। ये मेरा मीडियम साइज़ का है इसलिए मेरा फोर हो रहा है। कोई कोई मोटे साइज़ का होता है वो मेरा सिक्स पीसेस हो जाएगा। और फिर आप ऐसे देख रहे होंगे जैसा कि मैं काट रही हूँ। अगर मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। ऐसे ही गाइस आपको सारे केले को कट कर लेना फटाफट से। मैं आपको बार बार दिखा रही हूँ जिससे कि आपकी कटिंग जो है गड़बड़ ना हो जाए। आपको क्या करना है, इसे छोटे छोटे पीसेस ही में कट करना है, इस बात का आपको ज़्यादा ध्यान रखना है। और मैं यहाँ नवरात्रि व्रत के लिए बना रही हूँ क्योंकि नवरात्रि व्रत में कुछ ना कुछ तो चटपटा खाने का मन ही करता है, तो आप उसे बना के इस चीज़ को बना कर तैयार कर सकते हो, खा सकते हो। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और इसमें ज़्यादा कुछ इंग्रेडिएंट्स भी नहीं लग रहे। अब आप देख रहे होंगे इसके लिए मैंने सिक्स पीसेस किए हैं क्योंकि हमारे मोटे साइज़ का था केला। अब ऐसे मेरे सारे कट करके तैयार हो गए हैं। आइए फटाफट से इनके मसाले को भी देख लेते हैं कि अब हम इसमें मसाले क्या मिलाते हैं। और अब मैंने यहाँ लिया है भुना हुआ जीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और ये मेरा सेंधा नमक है। और ये गाइस मेरा अरारोट, अरारोट और सेंधा नमक हम अपने नवरात्रि व्रत में यूज़ करते हैं। अगर आप व्रत के लिए बना रहे हैं तो गाइस प्लीज़ आप सेंधा नमक ही यूज़ करिएगा। अब मुझे क्या करना है, जो मेरा अरारोट है ना उसे मैं इसमें डालना शुरू करूँगी। अपना एक चम्मच पहले मैं डाल देती हूँ, फिर दूसरा चम्मच, और फिर इसमें हम डालेंगे अपना स्वाद अनुसार सेंधा नमक। और फिर जो गाइस ये हमारा मसाला था ना, लाल मिर्च पाउडर और भुना हुआ जीरा पाउडर, इसे भी हम इसमें डाल देंगे। अब आपको मिलाते हुए अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर लेना है कि पूरे केले पे हमारा ये मसाला कोट हो जाए।
अब आप देख रहे हो कैसे मैं मिलाते हुए पूरा इसे मिला रही हूँ। और अब आप मुझे थोड़ा सा ये अरारोट कम लग रहा था तो मैं थोड़ा सा और अरारोट इसमें डाल लेती हूँ। टोटल गाइस ये हमारा कुल मिलाकर हमारा अरारोट चार चम्मच, हमारा अरारोट खाने वाले चम्मच से चार चम्मच इसमें पड़ा है। और फिर हम इसमें अरारोट इसलिए अच्छे तरीके से कोट करें जिससे कि जब हम इसमें तेल में डाल के जब इसे तलेंगे तो हमारा तेल में एकदम अलग अलग अच्छी तरीके से तलेगा। अब हम क्या करेंगे, पानी का थोड़ा सा इसमें छींटा डाल देते हैं और फिर से इसे अच्छी तरीके से आप मिला लो ऐसे। गाइस एकदम ही आपके लिए हेल्पफुल वीडियो है, प्लीज़ मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि कौन कौन नवरात्रि व्रत रहता है। अब आप देख रहे होंगे कैसे कि हमारा एकदम अच्छी तरीके से हमारा लोड अरारोट केले पे कोट हो चुका है। अब आइए फटाफट से हम अपने कढ़ाई को ले लेते हैं साइड में। मैंने गैस पे रख लिया कढ़ाई, उसमें मैं यहाँ घी डाल दूँगी, ये मेरा देसी घी है। मैं नवरात्रि व्रत के लिए बना रही हूँ, इसलिए घी में मुझे यहाँ तलना है। और मैं घी गर्म हो जाने का हमें कैसे पता लगेगा, एक आप इसमें डाल दीजिए और देख रहे होंगे कैसे बबल आ रहा है एकदम अच्छी तरीके से। तो ये हमारा घी गर्म हो चुका है, तो बाकी का भी मैं इसमें डालना शुरू करती हूँ। अब देखिए मैंने मतलब एक चम्मच डाला, अब आप कह रहे हो ओ भाई मतलब ये तो गीला है, गीला एकदम भी नहीं है, हमारे तेल में जाते ही अलग अलग होने लगेगा। और गाइस आपको तेल में डालने के बाद तुरंत ही चलाते रहना है। और गाइस आपको थोड़े थोड़े बातों का ध्यान रखना है, तेल एकदम ही आपका तेज गर्म होना चाहिए तभी आप इसे तलने के लिए इसमें कढ़ाई में डालिएगा। और इसे आप हाई फ्लेम पे तलिएगा। आप अपने व्रत में जो भी तेल इस्तेमाल करते हो आप उस तेल में से तल सकते हो इस नाश्ते को। और इतनी ज़्यादा ये क्रिस्पी बन के तैयार होती है, आप इसे एक बार बनाओगे तो बार बार इसे बनाने का सोचोगे, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। अब आप देख रहे होंगे पहले से थोड़ा सा हमारा कलर चेंज होने लगा है। मैं आपसे बार बार कह रही हूँ प्लीज़ गाइज़ मैं आपके लिए बहुत अच्छी अच्छी रेसिपीज़ लेकर आती हूँ, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो, लाइक नहीं करते हो। वाह, आप देख सकते हो पहले से हमारा कितना कलर डिफरेंट हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, इसे अपने प्लेट में फटाफट से निकाल लेते हैं। गोल्डन ब्राउन कलर हमारा हो चुका है। आप देख रहे हैं कैसे जैसे कि हमारा एकदम अलग अलग निकलने लगा है, एकदम चिपका हुआ नहीं है। तो हम क्या करेंगे, उसी सेम कढ़ाई में फिर से अपने और डालना शुरू कर देते हैं इस केले वाले को। तो कितनी ज़्यादा easy रेसिपी, एकदम ही नई रेसिपी मैंने आपके लिए लेकर आई हूँ ना। तो आइए फटाफट से इसे भी हम अपने तेल में से निकाल लेते हैं। वाह, तो आज का नाश्ता हमारा बनके तैयार है। इतना ज़्यादा टेस्टी, इतना ज़्यादा क्रिस्पी बनके तैयार हुआ कि मैं आपको क्या ही बताऊँ, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप इसे ज़रूर से ज़रूर बना कर ट्राई करिएगा। ये आप देख सकते हो।
और मैं अब आपको दिखाऊंगी कि कितना ज़्यादा क्रिस्पी बना, मतलब इसकी आवाज़। तो उसके लिए आपको एक गहरे बर्तन में डाल लेना है। फिर से ऐसे मैं इसे हिलाते हुए आपको आवाज़ दिखाती हूँ। आप देख पा रहे हो कि कितना ज़्यादा क्रिस्पी बन के तैयार हुआ है। प्लीज़ इस रेसिपी को ज़रूर से ज़रूर ट्राई करिएगा। मैं इसे फटाफट से प्लेट में सर्व कर लेती हूँ। फिर मिलते हैं ऐसी easy recipes के साथ। तब तक ले बाय बाय। और हाँ, मेरे चैनल पर नए हो, मैं बार बार कहूँगी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी। और हाँ, अगर आपको कोई और भी वीडियो चाहिए तो मुझे आप बता सकते हो कमेंट्स में, आपके लिए ज़रूर से ज़रूर बनाऊँगी उस वीडियो को।